जानिए कैसे पहली बार अंतरिक्ष से जमीन पर सूरज से मिली ऊर्जा की एक तेज लहर भेजी गई है। यह लहर पृथ्वी की निचली कक्षा से जमीन पर भेजी गई। यह एक सफल प्रयोग था। यानी भविष्य में वैज्ञानिक अंतरिक्ष में सोलर पैनल लगाकर धरती को बिजली की सप्लाई कर सकते हैं। पूरी दुनिया को सूरज से एनर्जी मिलती है। इसी को ही सौर ऊर्जा, सोलर एनर्जी कहते हैं। पूरी दुनिया में तीन दशमलव छह फीसदी बिजली का उत्पादन सौर ऊर्जा से होता है। लेकिन पहली बार अंतरिक्ष से धरती पर सौर ऊर्जा को एक किरण या यूं कहें एक लहर के माध्यम से भेजा गया है। यह एक बड़ी वैज्ञानिक सफलता है। अंतरिक्ष से पृथ्वी पर इस तरह से सोलर एनर्जी भेजने से नए रास्ते खुल सकते हैं। इस प्रयोग में वैज्ञानिकों ने सैटेलाइट से मिली सोलर एनर्जी को धरती पर भेजकर उसे बिजली में बदल दिया। अंतरिक्ष से आई सौर ऊर्जा की लहर को पृथ्वी पर मौजूद लैब के कलेक्टर यंत्र ने जमा करके बिजली में बदल दिया। इसे माइक्रोवेव एरे कहते हैं। माइक्रोवेव एरे का इस्तेमाल पावर ट्रांसफर के लिए किया जाता है। यह कुछ ऐसा है जैसे वायरलेस के जरिए लोग बात करते हैं। ठीक उसी तरह बिना किसी तार के मदद के ऊर्जा को जमीन पर वायरलेस तरीके से भेज दिया गया। यह तकनीक भविष्य में उन जगहों के लिए फायदेमंद हो सकती है जहां पर हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर जनरेट नहीं होता या फिर वहां कोयला नहीं है, ताकि बिजली पैदा की जा सके। इस प्रोजेक्ट का नाम है microwave array for power transfer low orbit experiment MAPLE. इस प्रोजेक्ट का नेतृत्व कर रहे हैं कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी CalTech के इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग और मेडिकल इंजीनियरिंग विभाग के प्रोफेसर अली हाजीमिरी। MAPLE प्लेटफॉर्म लचीले हल्के माइक्रोवेव ट्रांसमीटर्स होते हैं जिनके अंदर कस्टम इलेक्ट्रॉनिक चिप्स होते हैं। इसे सस्ते सिलिकॉन टेक्नोलॉजी से बनाया गया है ताकि ज्यादा से ज्यादा सौर ऊर्जा पैदा करके उसे लहर के माध्यम से धरती पर भेजा जा सके। इसी तरह से भेजा भी गया। SSPT 2011 में शुरू हुआ जब CalTech बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज के सदस्य डोनाल्ड ब्रेन ने SBSP अनुसंधान परियोजना के निर्माण पर चर्चा करने के लिए CalTech के तत्कालीन अध्यक्ष जीनलू चाम्यू से संपर्क किया। हल्के संरचना वाले वायरलेस पावर ट्रांसफर का उपयोग करके अंतरिक्ष में सौर ऊर्जा और विश्व स्तर पर इसके लिए एक दिशा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। MAPLE के संभावित लाभ अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन को शक्ति देने के लिए अंतरिक्ष में पहले से ही सौर पैनलों का उपयोग किया जाता है। उसी तरह से जैसे इंटरनेट ने सूचना को पहुंचाने का लोकतंत्रीकरण किया है।
वैसे ही वायरलेस ऊर्जा को लोगों तक पहुंचाने का काम आसान हो रहा है। इस बिजली को प्राप्त करने के लिए जमीन पर किसी ऊर्जा संचरण बुनियादी ढांचे की आवश्यकता नहीं होगी। डॉट इसका मतलब है कि हम युद्ध या प्राकृतिक रूप से तबाह हुए दूरदराज के जगहों में ऊर्जा भेज सकते हैं, जो दुनिया के भविष्य के लिए महत्वपूर्ण है। आज ऊर्जा भंडारण और संचरण चुनौतियों भरा है। अंतरिक्ष से सौर ऊर्जा को बीम करना बहुत आसान हो गया है। एक ऐसी दुनिया जो अपरिवर्तनीय ऊर्जा द्वारा काम कर सकती है।